दोस्तों ओम नमः शिवाय, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। आज की इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं 29 अप्रैल से 5 मई 2024 के धनु राशिफल के बारे में। धनु राशि के लोगों के लिए यह सप्ताह कैसा होगा, इस सप्ताह में कौन ग्रह कहाँ स्थित होगा, किस भाव पर दृष्टि डालेगा, ग्रहों के प्रभाव से आपके व्यापार, व्यवसाय, नौकरी, शिक्षा, स्वास्थ्य, पारिवारिक जीवन, प्रेम जीवन और दाम्पत्य जीवन पर क्या असर पड़ेगा, जानेंगे सभी बातों के बारे में। दोस्तों आगे बढ़ें इससे पहले आपसे निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। दोस्तों यह सप्ताह बेहद खास होगा क्योंकि इस सप्ताह में ज्ञान और धन के कारक देवगुरु बृहस्पति अपना राशि परिवर्तन करने जा रहे हैं, जो कि मेष राशि से निकलकर वृषभ राशि में गोचर कर जाएंगे और आपके छठे भाव में सक्रिय होंगे। तो यहाँ छठे भाव में गुरु की स्थिति इस सप्ताह आपकी मेहनत और प्रयास के मुकाबले कुछ कम फल देने का कार्य करेगी, जिसके चलते आपका मन थोड़ा निराश हो सकता है। सप्ताह की शुरुआत में आपको घर, परिवार, कैरियर, कारोबार में कुछ अच्छी स्थितियां देखने को मिलेंगी। इस दौरान आपको अपने इष्ट मित्रों का, शुभ चिंतकों का सहयोग प्राप्त होगा। उनके समर्थन से कार्य में अच्छे धन की प्राप्ति होगी। कार्य क्षेत्र में अचानक हुए कुछ एक बड़े बदलाव के कारण आपको थोड़ी परेशानी भी उठानी पड़ सकती है। यदि आप नौकरी या पेशा बदलने की सोच रहे हैं तो आपको यह निर्णय आवेश में आकर या फिर भावनाओं में बहकर बिल्कुल नहीं लेना चाहिए, नहीं तो बाद में पछताना पड़ सकता है। यदि आप व्यवसाय से जुड़े हैं तो आपको बाजार में अपनी साख को बनाए रखने, मनचाहा लाभ प्राप्त करने के लिए अपनी रणनीतियों में बदलाव करना पड़ सकता है। धनु राशि के लोगों को इस सप्ताह लोगों से टकराव की बजाय तालमेल बिठाकर अपना कार्य निकालने का प्रयास करना होगा। सप्ताह के उत्तरार्ध में आप सुख सुविधा से जुड़े किसी सामान के क्रय में बड़ी धनराशि खर्च कर सकते हैं। रिश्ते नाते की दृष्टि से यह सप्ताह काफी महत्वपूर्ण रहेगा। इस सप्ताह आप घर परिवार से जुड़ा कोई बड़ा निर्णय ले सकते हैं। प्रेम संबंध में सावधानी के साथ पींग बढ़ाएंगे। जीवन साथी की सेहत आपकी चिंता का कारण बनी रहेगी। सप्ताह की शुरुआत में चंद्रमा से बृहस्पति के चंद्र राशि से पंचम भाव में स्थित होने के कारण आपकी राशि के लोगों के स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से यह सप्ताह बेहद उत्तम होगा, क्योंकि इस दौरान आपकी किसी भी बड़ी समस्या से जूझना नहीं पड़ेगा। ऐसे में सकारात्मक समय का लाभ उठाते हुए अपने करीबियों के साथ इस समय का आनंद लें। यदि आप सरकारी क्षेत्र में काम कर रहे हैं तो यह सप्ताह चंद्र राशि से तीसरे भाव में शनि स्थित होने के कारण आपके लिए महत्वपूर्ण और बेहतर साबित होगा, क्योंकि इस समय के दौरान आपको सरकार से लाभ और पुरस्कार मिलने की पूरी पूरी संभावना रहेगी, जिससे आपको अच्छे स्तर का मुनाफा मिलेगा। इस सप्ताह ऐसे योग बन रहे हैं कि परिवार के किसी सदस्य की जॉब लगने की वजह से घर की आमदनी में अच्छा खासा इजाफा होगा। जिसके घर के नवीनीकरण या उसके निर्णय का जो कार्य पहले से अटका पड़ा था उसे पूरे करने के बारे में आप विचार कर सकते हैं। इस सप्ताह कार्य क्षेत्र में आपको इच्छानुसार कुछ सकारात्मक बदलाव देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि संभावना है आप जिस रणनीति या योजना पर काम कर रहे थे उनके सफल होने पर आपको दूसरों से खुलकर प्रशंसा की प्राप्ति होगी। इससे ऑफिस में आपका एक अलग ही प्रभाव विकसित हो सकेगा, जिसके कारण अब हर कोई आपसे बातचीत करने में दिलचस्पी लेगा। इस सप्ताह आशंका है कि कुछ विपरीत गतिविधियों की वजह से कई छात्रों का मन विचलित हो और इसके परिणाम स्वरूप इच्छा अनुसार फलों की प्राप्ति में असफलता मिले। इसलिए जितना मुमकिन हो ऐसी हर परिस्थिति से बचने के लिए आपको अपनी पढ़ाई लिखाई और बाकी अन्य कार्यों के बीच एक सही संतुलन बनाकर आगे बढ़ने की आवश्यकता होगी। धनु राशि के लिए देवगुरु बृहस्पति लग्न और चौथे भाव के स्वामी हैं और छठे भाव में ये सक्रिय रहें सक्रिय रहेंगे। बृहस्पति का वृषभ राशि में गोचर इन जातकों की कुंडली में उन्नति लेकर आएगा। ऐसे में रचनात्मकता में वृद्धि होगी, नए नए आइडियाज आपके दिमाग में आएंगे, जिसके बल पर आप नए अवसर प्राप्त करेंगे। लेकिन इस दौरान आपको कड़ी टक्कर का सामना भी करना पड़ेगा, इसके लिए आपको सावधान भी रहना होगा। कैरियर में तरक्की पाने की राह में उत्पन्न समस्याओं पर आप जीत हासिल करने में काफ़ी प्रयास करेंगे और आप आखिरकार आपको कामयाबी भी मिलेगी, लेकिन इसके लिए आपको कठिन परिश्रम करना होगा। विरोधियों से प्रतिस्पर्धा होगी, तो ये जो समय होगा अच्छा साबित होगा, लेकिन प्रयास और कठिन परिश्रम आपको सफलता की ओर आगे लेकर जाएगा। इस दौरान हो सकता है आपके खर्चे में वृद्धि हो, तो सोच समझकर खर्चा करना होगा। इस दौरान आपके सामने खर्चे काफी आ सकते हैं, इसलिए बहुत सावधानी से योजना बनाकर चलना होगा। धनु राशि के लोगों को बिना सोचे समझे किसी को पैसे देने से बचना होगा और इस दौरान धैर्य के साथ अपनी योजनाओं पर ध्यान केंद्रित करने की आवश्यकता होगी। इस दौरान आपके रिश्ते काफी मजबूत होंगे, करीबियों का पूरा साथ मिलेगा, समाज में भी आपका वर्चस्व बढ़ेगा, मान सम्मान बढ़ेगा। इस दौरान आप अपने मन की बात अपने पार्टनर को, अपने साथी को बेझिझक खुलकर कह सकते हैं।
गुरु की स्थिति यहाँ आपको आपके स्वास्थ्य के प्रति सजग रहने की चेतावनी देती है, यानी आपका यहाँ स्वास्थ्य खराब हो सकता है, तो स्वास्थ्य पर विशेष ध्यान देना होगा। कर्म फलदाता शनिदेव आपके तृतीय भाव में है, जो कि काफी अच्छी स्थिति में है, काफी मजबूत। ऐसे में आपके साहस और पराक्रम में वृद्धि होगी। किसी धार्मिक यात्रा पर जाने के योग बनेंगे। भाई बहनों का पूरा सपोर्ट आपको मिलेगा और भाग्य का पूरा साथ मिलेगा, क्योंकि यहां से भाग्य भाव पर, नवम भाव पर कर्म फलदाता शनिदेव की दृष्टि होगी। तो ऐसे में धर्म कर्म के कार्यों से आप जुड़े होंगे। पिता का, गुरुजनों का पूरा सपोर्ट आपको मिलेगा। साथ ही इस राशि के जो छात्र किसी कंपटीशन की तैयारी में लगे हैं, उन्हें अनुकूल परिणाम की प्राप्ति होगी। उच्च शिक्षा की तैयारी में जुटे लोगों को भी अच्छे परिणाम प्राप्त होंगे। प्रेम और सुख के कारक ग्रह शुक्रदेव मेष राशि में अस्त हो चुके हैं, जो कि सप्ताह की शुरुआत से पहले यानी 28 अप्रैल को आपके पंचम भाव में अस्त हो चुके हैं। तो ऐसे में प्रेम संबंधों के लिए समय थोड़ा सा उतार चढ़ाव वाला होगा। कई बार आप निर्णय लेने में भ्रमित हो सकते हैं, तो ऐसे में जल्दबाजी में कोई निर्णय ना लें। अपनी वाणी पर संयम रखें, अन्यथा आपकी वाणी आपके पारिवारिक जीवन में, प्रेम जीवन में खटास घोलने का काम करेगी। साथ ही यहाँ सूर्यदेव आपके पंचम भाव में है, तो सूर्य की स्थिति यहाँ आपको मजबूती देगी, अचानक धन लाभ भी देगी। मंगल आपके चतुर्थ भाव में है, तो ऐसे में घर परिवार में खुशियां बनी रहेंगी। परेशानियों से बचने के लिए, अच्छे परिणाम प्राप्त करने के लिए प्रतिदिन भगवान श्री विष्णु की पूजा करें, विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करें। तो दोस्तों, ऐसी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें। चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। जय माता।